नमस्ते, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो यहाँ पे देखिए आज बन रही है घर में पूड़ियाँ। तो मेरे बच्चों को पूड़ियाँ बहुत ज़्यादा पसंद है। आए दिन इन लोगों को यही रिक्वेस्ट रहती है, मम्मी पूड़ियाँ बनाओ, मम्मी पूड़ियाँ बनाओ, चाय पूड़ी बना के दो। मतलब मेरे बच्चों को चाय पूड़ी बहुत ज़्यादा पसंद है। मुझे भी पसंद है चाय पूड़ी खाना और बचपन में मुझे भी चाय पूड़ी बहुत ज़्यादा पसंद था, जैसे कि मेरे बच्चों को चाय पूड़ियाँ बहुत ज़्यादा पसंद है। चाय और कचौरियाँ। मैं हमेशा कचौरी ही बनाती हूँ, पूड़ियाँ नहीं बनाती हूँ क्योंकि मुझे पूड़ियाँ नहीं पसंद है। सिर्फ दही के साथ खाना मुझे पसंद है। तो कभी-कभी ही मैं बनाती हूँ, नहीं तो हमारे यहाँ हमेशा कचौड़ियाँ ही बनती हैं और मैं आप सभी को पूड़ियाँ ही बताती हूँ। ऐसा ही होता है मेरे साथ। तो सारे लोग कर रहे हैं मेरा वेट कि मम्मी जल्दी से बनाए और सुबह सुबह का है समय। मैं आई हूँ नहा करके और नहाने के बाद मैंने सोचा बना दूँ, इन लोग खा ले, इन सबका पेट भर जाए, फिर आराम से मैं अपना खाना बनाती रहूँगी और बच्चों को स्कूल भी जाना है तो इसलिए। तो यहाँ पे बाबू भी उठ गया है, उसे भी सबको देखता है ना चाय पीना, तो उसे भी चाय चाहिए। हालांकि छोटे बच्चों को चाय देना ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी कभी-कभी मैं उसे बहला लेती हूँ। एक हाथ में दूध लेती हूँ और एक हाथ में चाय। थोड़ा सा चाय में डाल, दूध में डालूंगी चाय तो उसे लगेगा कि मम्मी ने मुझे चाय ही पिलाया है, तो फिर पी लेगा। अगर देख लेगा कि मम्मी ने दूध लिया हुआ है तो फिर पी नहीं सकता है। सबके साथ उसे चाय ही चाहिए, इतनी ज़्यादा मतलब जिद करता है। और उसे भी सबके साथ चाय पूड़ी खाना पसंद है, वो भी खाएगा सबके साथ चाय पूड़ियाँ और पानी पिएगा, मस्त होके फिर घूमेगा आराम से। तो यहाँ पे आ, मैं दे दी हूँ। ये देखिए सो के अभी उठा है ना, तो इसकी आदत है, ये सो के उठता है ना तो इसको सबसे पहले चाहिए होगा बिस्किट। और ये ना बिस्किट चॉकलेट वाला ही खाता है, पार्ले बिस्किट दे दो तो वो नहीं खाता है, जो जीरा वाले आते हैं उसे भी खा लेता है थोड़ा बहुत, लेकिन जो इसका फेवरेट है ना वो है चॉकलेट वाला, वही वाला बिस्किट ये खाता है। और अभी तो क्या है ना कि बिस्किट दे दो और पानी दे दो तो खुद से मतलब पानी में डाल डाल के अपना खा लेता है। तो मैंने उधर दे दिया है इन सबको खाने के लिए और इधर पे बन रही है मेरी पूड़ियाँ। और एक साइड देखिए मेरा कुकर में दाल भी बन के तैयार हो गया है। और मैं दाल बनाती हूँ तो ऐसे ही होता है मेरे गैस का हाल। हालांकि मैंने गैस वो जो कुकर होता है ना दाल वाली, उसमें मैं थोड़ा सा ऑयल भी डाल देती हूँ, मुझे कुछ लोगों ने बताया। और देखिए कम से कम तीन लीटर का है ये मेरा कुकर, फिर भी इसमें पता नहीं क्यों बह ही जाता है और पूरा गैस ख़राब हो ही जाती है।
तो देखिए खाना बना के और पूरा काम मेरा फिनिश करने के बाद ही मैं मशीन पे बैठी हूँ। और थोड़े बहुत जो बच्चों ने खाए हैं बर्तन, एक बार मैं खाना बना के कुकर और जिस बर्तन में खाना बनाती हूँ उसे बना के बिल्कुल क्लीन कर देती हूँ। लेकिन बच्चे हैं छोटे छोटे घर में तो वो फिर खाएंगे, फिर बर्तन होगा, ये तो पूरा दिन का काम ही है। तो थोड़ा बहुत बर्तन अभी रह गए हैं, सारे स्कूल चले गए हैं, इसके पापा शायद बाहर हैं क्या, बाबू यहीं पे है। और मैंने मेरा मतलब हुलिया भी नहीं ठीक किया है और मैं बैठ गई हूँ मशीन पे, मुझे सिलने हैं ब्लाउज़। और मेरे ब्लाउज़ नहीं है, चाची जी के ब्लाउज़ हैं, उन्होंने मुझे दिए हैं सिलने के लिए, तो उनका ब्लाउज़ मुझे बनाना है। हालांकि मैं सिलती नहीं हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम ही नहीं रहता है कि मैं किसी और का सिलूँ मेरे अलावा, लेकिन चाची ने कहा सिल दो, आता है तुम्हें सिलना। मैंने कहा ठीक है दे दीजिए, सिल दूँगी, उनको शादी में जाना है तो उन्हीं का सिल रही हूँ। और मैं जो साड़ी पहनी ना, इसका ब्लाउज़ नहीं मिल रहा था तो मैंने यही वाला ब्लाउज़ पहन लिया है। पता नहीं कहाँ मेरे बच्चों ने इधर उधर कर दिया, वैसे मैं सब एक किनारे टांग के रखती हूँ सब, लेकिन फिर भी छोटे बच्चे हैं तो इधर उधर घर का सामान करते ही रहते हैं। तो देखिए ब्लाउज़ मैंने आधा बना लिया है, थोड़ा बहुत बच गया है इसका, तो मैंने सोचा कि ब्लाउज़ को रख देती हूँ और मैं अभी को नहला देती हूँ। और मेरे बच्चे का नाम मैंने अभी <laughs> रखा है, तो कुछ लोगों को मतलब अच्छा नहीं लगता, अभी मत बोलिए, अभी मत बोलिए, तो आप सबको जो अच्छा लगे वही आप सब बोलिए। आ, मेरी ना अभी आदत बन गई है, लेकिन मैंने अभी का दूसरा नाम भी रखा हुआ है आरुष। जब ये छोटा था तभी हम लोगों ने डिसाइड किया था इसका नाम आरुष रखेंगे, लेकिन वो हम डेली नहीं बोलते हैं, वो मैंने इसका आधार में डलवाया हुआ है आरुष। और इसका जो जन्म प्रमाण पत्र बना है ना, उसमें मैंने आरुष डलवाया हुआ है इसका नाम, आ, मुझे पसंद है इसलिए आरुष। और इसका नाम मैं रख रही थी आ, आ से कुछ था, याद नहीं आ रहा है मुझे। तो भाई लोगों ने बोला कि, बहन ने मेरी बोला ये नाम नहीं अच्छा लग रहा है, इसको मत रखो दीदी। मैंने कहा ठीक है मैं आरुष ही रख दे रही हूँ, तो मैंने इसका नाम आरुष भी रखा है, आप सभी चाहें तो बोल सकते हैं। <laughs> तो देखिए मैंने मेरे साहब को नहला दिया है और घर में हम माँ बेटे बचे हुए हैं। तो अभी तो मेरा बाबू हो गया है डेढ़ साल का, जब ये होगा साढ़े तीन या फिर चार साल का तो इसका भी मैं एडमिशन करवा दूंगी, क्योंकि मेरे बच्चे जब साढ़े तीन साल के ही थे तभी से मैंने सबका एडमिशन करवाया है। माही साढ़े तीन साल की थी तब मैंने उसका भी एडमिशन करवा दिया है। मानसी चार साल की हो गई थी और सोना साढ़े तीन साल की थी तब भी मैंने इन सबका एडमिशन करवा दिया था। तो क्योंकि छोटे बच्चे जब एकदम छोटे से जाते हैं पढ़ने तो उन्हें कुछ दिन सीखने में टाइम लगता है, तो इसलिए दो साल तो मेरे बच्चों के ऐसे ही, मेरे बच्चे नहीं सारे बच्चों के जो लग जो होते हैं ना बच्चे बिगनर होते हैं, जो जिन्हें बिगनर बोलते हैं, मतलब छोटे बच्चे जो सीखते हैं, वो सब बच्चे ऐसे ही करते हैं। छोटे में दो साल बेकार जाता है, बेकार नहीं कह सकते हैं, एक तरह से बेकार और एक तरह से नहीं भी, क्योंकि उन दो सालों में वो बैठना सीखते हैं, बोलना सीखते हैं, अपनी कॉपी पेंसिल बुक वगैरह रखना सीखते हैं, गाड़ी पे वैन से आना जाना होता है तो आना जाना सीखते हैं, मतलब काफ़ी बातें उनके दिमाग में बैठती है। तो अगर हम सोचें बच्चों को डायरेक्ट स्कूल में एडमिशन करवाएं, वो पढ़ना शुरू कर दे, सब कुछ उसे आना आ जाए, तो ये बिल्कुल नहीं है। पढ़ना तो आएगा ही नहीं बिल्कुल बच्चों को, कम से कम एक साल तक तो वो ठीक से लिख भी नहीं पाता है। तो ये सारी चीज़ें सीखता है स्कूल में, यही बड़ी बात होती है, है कि नहीं? तो ये बड़ी बात होती है कि हमारा बच्चा स्कूल जान मतलब स्कूल जानने लग गया है। सबसे बड़ी बात तो यही कि स्कूल जानने लग गया है, उसे पता है कि स्कूल क्या होता है और स्कूल में क्या होता है। तो ये चीज़ें फिर उसके बाद अपने बैग, कॉपी, पेंसिल, बुक वगैरह, बैठना उठना, बोलने का तरीका, सर मैम सबसे कैसे बातें करनी है, ये भी वो सीख जाता है। तो यहाँ पे देखिए हम लोग दोपहर का टाइम हो गया है, मैं उब रही थी तो आज मैं निकल के आ गई हूँ दोपहर में बाहर, और बहुत दिनों बाद मैं निकल के आई हूँ बाहर, मतलब बहुत दिनों बाद। जब से मतलब अभी घर में सब कुछ हो गया है ना अंदर अंदर, तो बाहर निकलना होता नहीं है। और शाम के टाइम पे बाहर जब हम निकलते हैं तो छत पे जाती हूँ, बाहर उठना बैठना हमारा सब बंद हो गया है। तो आज मेरा मन किया कि चलो थोड़ा सा बाहर बैठा जाए, अच्छा अच्छा लगेगा घूमना। तो मैं लेके आ गई थी बाबू को, यहीं पे लेके हम लोग बैठ रहे थे। और यहाँ पे सारे बच्चे, दोपहर का टाइम है लेकिन फिर भी लोगों को ना धूप लग रही है ना गर्मी लग रही है। माही को देखिए कैसे छोटा डॉगी को लेके इसके पैर में चोट लग गई थी, तो वही मुझे दिखा रही थी कि मम्मी देखो इसके पैर में चोट लग गई। जो बड़ा वाला डॉगी है ना छोटे बच्चों को काटता है, इसलिए माही उसे भगा रही है दूर।
हाँ हाँ। डॉक्टर है डॉक्टर हमारा झंडा
और यहाँ पे माही को आने लगा है साइकिल चलाना। ये देख लीजिए, ये बड़ी वाली साइकिल है, छोटी वाली साइकिल नहीं, जो बड़े लोग चलाते हैं वो वाली साइकिल है। और ये चलाना इसे आने लग गया है, गद्दी चलाना। और पहले तो ये कैंची सीखी है, फिर ऐसे मुझे दिखा रही थी मम्मी देखो और सबको दिखाओ, मुझे साइकिल चलाना आ रहा है और मुझे भी साइकिल दिलाओ। लेकिन अभी हमारी ऐसी मजबूरी है कि मैं मेरी बच्ची को साइकिल नहीं दिला पा रही हूँ। मतलब मेरे आँखों में आंसू आ जाता है, मुझे रोना आ जाता है कि मैं मेरी बेटी को अभी साइकिल नहीं दिला पा रही हूँ। लेकिन मैं बस कुछ दिनों बाद, कुछ दिन की ही बात है, बस मेरी बिटिया कुछ दिन की ही बात है, मैं दिलाने वाली हूँ तुम्हें साइकिल। और यहाँ पे देखिए ये गए थे बाज़ार, बाज़ार से लेके आए हैं सब्जी। सब्जियों में यही ननुआ और खीरा सलाद के लिए, प्याज, टमाटर, नींबू और कोहड़ा और।
क्या बोलते हैं इसे, पुदीना। हाँ पुदीना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है पुदीना, मतलब इसकी जो खुशबू है ना, मैं एक बार ले लेती हूँ तो मेरी सांस ही रुक जाती है। ये पुदीना और धनिया जब मैं सांस लेती हूँ मतलब सूंघती हूँ ना, तो बाप रे कुछ देर के लिए तो मेरी सांस ही रुक जाती है। मतलब मुझे इतनी अच्छी लगती है इसलिए मेरी सांस ही रुक जाती है, इतना ज़्यादा मुझे पसंद है। और अब हम चल रहे हैं छत पे। यहाँ पे जितने भी कपड़े रखे हुए हैं सारे मुझे ले चलना है नीचे, क्योंकि आज का मौसम ठीक नहीं लग रहा है, जैसे आंधी आएगी कि पानी आएगी, मतलब दोनों हो सकता है। आंधी भी आ सकती है, पानी भी। अब आंधी और पानी का सीज़न चलने लग गया है तो आंधी भी आएगी और पानी भी आएगी। तो मैंने कहा चलो सबसे पहले कपड़े उतार के ले आती हूँ, और चारपाई पे ही मैंने डाल दिए थे सारे कपड़े। क्यों अभी जब से बहुत ज़्यादा धूप निकलने लगी है तो चारपाई पे कहीं भी फेंक दो कपड़े सूख जाते हैं आराम से, तो कपड़ों की कोई टेंशन नहीं रहती कि सूखेगा कि नहीं सूखेगा, तो इसलिए मैं कहीं भी रख देती हूँ तो सूख जाता है। तो अभी मुझे ले चलना है इन सबको नीचे, इन सबको ले चलूँगी नीचे। और यहाँ पे पहले मैं मार दे रही हूँ झाड़ू, क्या पता कि बारिश ही हो जाए, ऐसा लगता है। जब एक बार बारिश हो जाएगी ना, अभी शुरू में जब एक दो बार बारिश होती है ना, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, क्योंकि गर्मी बढ़ जाती है एक दो बार बारिश होने से। और अभी बारिश का मौसम तो है नहीं कि बारिश ज़ोरों शोरों से होगी तो मतलब गर्मी चली जाएगी। अब ये वाली बारिश होगी ना तो घमौरियाँ निकलेंगी, चुनचुनाहट उठेगी, मतलब ऐसा लगेगा जैसे चींटी सी काट रही है, ऐसे लगेगा। तो ये वाली जो बारिश अभी होगी ना कुछ दिनों में, ये बारिश बड़ी ख़तरनाक है, मुझे बड़ा डर लगता है। घमौरियाँ निकलती हैं, खुजली होती है, बच्चों को कीड़े काटते हैं ये वाली बारिश में। तो अभी देखिए मैं आ गई हूँ नीचे कपड़े लेके, और कल मैंने व्लॉग नहीं डाला था क्योंकि मैं वीडियो की एडिटिंग नहीं कर पाई थी, इसीलिए आज के व्लॉग को देखिए मैं यहीं पे एंड करूँगी। मिलूँगी आप सभी को अपने कल के नए व्लॉग में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.